Hi friends, technical government job all over India में आप सभी का welcome करती हूँ। आज हम बात करेंगे इनकम टैक्स यानी कि आयकर विभाग की तरफ से आई हुई वैकेंसीज़ के बारे में, किस तरह से आपको अप्लाई करना है, क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता रखा है और किस तरह आपको अप्लाई करना है, सारा मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करूंगी। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, आप चाहते हैं इसी तरह से हर रिक्रूटमेंट की इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाए और इसी के साथ साथ कोई भी एप्लीकेशन फॉर्म जो आपको फिल नहीं करना आता, खास तौर पे अब इनकम टैक्स की जो रिक्रूटमेंट आई है इसका आपको पता है जो फॉर्म अप्लाई करना होता है ऑनलाइन वो थोड़ा सा मुश्किल होता है, तो अगर उसकी भी इंफॉर्मेशन आप सबसे पहले लेना चाहते हैं, उसके साथ साथ एजुकेशन से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन, तो जल्दी से आप चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना, इससे आपको फ्री में नोटिफिकेशन आते रहेंगे जब भी मैं कोई नई जानकारी आपके लिए लेकर आऊँगी। और बताना चाहती हूँ इस रिक्रूटमेंट के अलावा आज ही 10 से बारह हज़ार से भी ज़्यादा वैकेंसीज जो है वो आउट हो चुकी हैं, जिसमें आपके स्टेट की वैकेंसीज अलग आई हैं और सेंटर की अलग। अभी अभी मैं अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे अपडेट करके आ रही हूँ। हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.clory.com, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर मिल जाएगा, लिंक लिखा हुआ है, वहाँ पर जाकर आप सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं और वहीं से आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा जो वैकेंसीज आई है उसके लिए भी बात करेंगे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से आई हुई वैकेंसीज के बारे में। ये डायरेक्ट इनकम टैक्स यानी कि आयकर विभाग की तरफ से वैकेंसीज है और ऑल इंडिया की ये जॉब है, चाहे आप मेल कैंडिडेट हो चाहे फीमेल कैंडिडेट हो, ठीक है, ऑल इंडिया में किसी भी स्टेट के किसी भी राज्य के आप रहने वाले हो तो आप इस वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जॉब लोकेशन भी इसमें आपको आपके स्टेट में ही मिलेगी, ठीक है, और आपको ऑनलाइन ही इसके लिए अप्लाई कर लेना है। और सैलरी भी इसमें अलग-अलग पोस्ट वाइज है, क्योंकि पोस्ट यहाँ पे दो तरह की आउट हुई है। जिन वैकेंसीज की आप वेट कर रहे थे उन वैकेंसीज का ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। अब मैं आपको ब्रीफ में बताऊँगी किस तरह अप्लाई करना है, क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बताया हुआ है, कौन कब से कब तक इसमें अप्लाई कर पाएगा। उसके लिए चलते हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पे, वहाँ पे चल के मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताती हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हम अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं। काफ़ी अच्छा मौका यहाँ पे आपके पास आ चुका है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से। अलग-अलग क्वालिफिकेशन के हिसाब से इसमें हमेशा वैकेंसीज आउट होती है, तो अभी नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, ठीक है। सो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की हम बात करें जिसके लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है और कोई भी मोड नहीं है अप्लाई करने का, सिर्फ ऑनलाइन ही आपको अप्लाई करना है। आप चाहो मोबाइल से कर सकते हैं, आप चाहो अपने पीसी से कर सकते हैं, लैपटॉप से कर सकते हैं। और अप्लाई किस तरह से करना है उसके लिए भी मैं आपके लिए अलग से वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगी। जल्दी से आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना, इससे आपको नोटिफिकेशन आते रहेंगे जब भी मैं कोई नई जानकारी आपके लिए लेकर आऊँगी। अभी हम बात करें इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की वैकेंसीज की। पोस्ट जो अभी आउट हुई है आईटीओ यानी कि इनकम टैक्स ऑफिसर की आउट हुई है और इनकम टैक्स इंस्पेक्टर की वैकेंसीज का ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, तो आपका वेट जो है वो ख़त्म हो चुका है, ठीक है। यहाँ से आप लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स जो इसके अलावा आउट हुई है, तेरह हज़ार से पंद्रह हज़ार पाँच सौ के करीब वैकेंसीज है। यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं, जिसमें एट्थ पास, टेंथ पास सबकी अलग अलग वैकेंसीज है। यहाँ से स्टडी मटेरियल आप डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ी की बात करेंगे, कोई भी एप्लीकेशन फ़ी इन्होंने मेंशन नहीं किया नोटिफिकेशन में, ठीक है। ऑल इंडिया के मेल फीमेल कैंडिडेट्स यहाँ एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। जॉब लोकेशन भी आपकी इसमें ऑल इंडिया ही रहेगी, जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में भी क्लियर किया, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे सैलरी और अप्लाई कब से कब तक आप कर सकते हैं। सैलरी इसमें आपके देखिए चौंतीस हज़ार आठ सौ प्लस ग्रेड पे रहेगा, बयालीस सौ रुपीज़ तक, लेकिन ये अलग अलग वैकेंसीज वाइज है, ठीक है। कुछ वैकेंसी के लिए क्या ग्रेड पे है, कुछ के लिए क्या ग्रेड पे चेंज हो जाएगा चौंतीस हज़ार आठ सौ प्लस करके, ठीक है। और इसका जो लिंक एक्टिवेट होगा पंद्रह जुलाई दो हज़ार बीस को, दस अगस्त दो हज़ार बीस लास्ट डेट है, लेकिन इसमें आपका एग्जाम होगा वो भी बताती हूँ किस तरह से है, ठीक है। ग्रेजुएशन आपने की हुई है, आप अप्लाई कर सकते हैं। अठारह से अड़तालीस साल आपकी एज है, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ये देखिए ये नोटिफिकेशन है जो इन्होंने आज ही रिलीज़ किया है, इसको आप क्लिक करके यहाँ से नोटिफिकेशन अच्छे से रीड करना, अपनी तैयारी रखना। लिंक एक्टिवेट होते ही मैं एक और वीडियो आपके लिए लेकर आऊँगी जिसमें आपको बताऊँगी किस तरह अप्लाई करना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.